2024 के लोकसभा चुनाव में चाहे कोई भी जीते, 18 जुलाई को एक ऐतिहासिक तारीख के रूप में याद रखा जाएगा। वजह है कि 2024 के चुनावों के लिए युद्ध का उद्घोष हो गया। एक तरफ बेंगलुरु में 26 विपक्षी दल एक साथ आए और INDIA यानी इंडियन नेशनल डेवलपमेंटल इंक्लूसिव अलायंस के गठन की घोषणा की। दूसरी ओर बीजेपी के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी NDA का एक व्यापक बैठक हुआ, यानी NDA की एक व्यापक बैठक हुई जिसमें 38 दल उपस्थित थे। हम आपको बताते हैं कि दोनों बैठकों की मुख्य बातें क्या रहीं और 2024 के लोकसभा चुनावों की तैयारी में उनका क्या मतलब है। पहला, संयुक्त विपक्ष बीजेपी आलाकमान के दिमाग पर असर कर रहा है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा को इस तथ्य पर जोर देते हुए देखना अस्वाभाविक था कि 38 दल NDA की बैठक में भाग ले रहे हैं। अस्वाभाविक क्योंकि विपक्ष को एकजुट करने के प्रयासों के खिलाफ बीजेपी का मुख्य तर्क ये रहा है कि इन सभी दलों पर एक व्यक्ति प्रधानमंत्री narendra modi अकेले भारी हैं। बीजेपी के नजरिए से ये अब तक एक प्रभावी नैरेटिव भी रहा है। इसीलिए ये देखना अजीब है कि बीजेपी अपने गुट की पार्टियों की संख्या पर जोर देकर इस मोर्चे पर विपक्ष से प्रतिस्पर्धा करने की कोशिश कर रही है। इस 38 में से कई पार्टियों के पास सांसद तक नहीं है। पीएम मोदी ने अपने संबोधन के दौरान जिस तरह से विपक्ष पर हमला बोला और भ्रष्ट और परिवारवादी बताया, इसे विपक्ष की बैठक का बीजेपी पर असर माना जा सकता है। साफ है कि बीजेपी नेतृत्व किसी कीमत पर विपक्ष को सुर्खियों में हावी नहीं होने देना चाहता। दूसरा, संख्या बल बनाम नैरेटिव। अब तक पैटर्न ये रहा है कि विपक्ष का जोर इस बात पर रहा है कि कितने दल एक साथ आ रहे हैं, जबकि बीजेपी मोदी की लोकप्रियता के नैरेटिव को भुनाती है। लेकिन 18 जुलाई की बैठक में भूमिकाएं थोड़ी उलट गईं। बीजेपी अपने नंबर गेम पर काम करने की कोशिश कर रही थी और विपक्ष नैरेटिव को सही करने की कोशिश कर रहा था। उदाहरण के लिए बीजेपी उन दो राज्यों बिहार और महाराष्ट्र में छोटी पार्टियों को अपने साथ ले आई है, जहां नंबर गेम उसके खिलाफ सबसे ज्यादा है। बिहार में चिराग पासवान की एलजेपी, जीतन राम मांझी की हिंदुस्तान अवाम मोर्चा और उपेंद्र कुशवाहा की आरएलडी NDA में शामिल हो गई हैं। महाराष्ट्र में बीजेपी ने एनसीपी से अजीत पवार और उनके समर्थकों का समर्थन हासिल कर लिया है। दूसरी तरफ बेंगलुरु बैठक में विपक्षी दलों को यह एहसास हुआ कि आंकड़ों का खेल ही नहीं, उसके अलावा नैरेटिव भी मायने रखता है। उदाहरण के लिए नैरेटिव को मोदी बनाम विपक्ष की जगह INDIA बनाम NDA में बदलने का स्पष्ट प्रयास किया गया है। ऐसा लगता है कि विपक्ष इस बात को लेकर सावधान है कि विपक्षी दलों ने 1971 के चुनाव में इंदिरा हटाओ नारे के साथ जो गलती की थी उसे दोबारा न दोहराया जाए। इसका जवाब इंदिरा गांधी के गरीबी हटाओ नारे से तुरंत दिया था। वर्तमान विपक्ष अपनी लड़ाई को मोदी हटाओ के बजाय भारत को बचाने के रूप में पेश कर रहा है। दिलचस्प बात यह है कि विपक्ष ने अपने गठबंधन को India Indian national developmental inclusive alliance का नाम देकर पीएम मोदी को उनके ही गेम में चुनौती दे दी है।
इससे मोदी को प्रतिक्रिया देने और NDA की नई परिभाषा देने के लिए मजबूर होना पड़ा। बीजेपी इसे भारत बनाम INDIA बनाने की कोशिश कर सकती है। विपक्षी पार्टियाँ समान नागरिक संहिता जैसे विवादास्पद मुद्दे से बचने के लिए भी सावधान थीं। खड़गे ने कहा कि जब कोई प्रस्ताव या मसौदा नहीं आया है तो प्रतिक्रिया देने की कोई आवश्यकता नहीं है। तीसरा, उत्तर प्रदेश में बदलते समीकरण। हालाँकि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की स्थिति मजबूत है, लेकिन बीजेपी ने ओपी राजभर की एसबीएसपी को NDA में शामिल कर लिया है। राजभर विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के नेतृत्व वाले गठबंधन का हिस्सा थे। ये एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम है क्योंकि INDIA गठबंधन के निर्माण ने एसपी, कांग्रेस और आरएलडी को एक साथ आने का मौका दिया है। बेंगलुरु बैठक से आई तस्वीरों में rahul gandhi और अखिलेश यादव के बीच कुछ सौहार्दपूर्ण संबंध दिखाई दिए। बैठक में आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी भी मौजूद थे। चौथा, बीजेपी और कांग्रेस दोनों ने दूसरों को जगह देने की आवश्यकता को स्वीकार किया। ऐसा लग रहा है कि बीजेपी और कांग्रेस दोनों को यह एहसास हो चुका है कि उन्हें अन्य दलों के साथ की आवश्यकता हो सकती है। उदाहरण के लिए, जब पीएम मोदी NDA की बैठक के लिए कार्यक्रम स्थल पर पहुँचे तो प्रवेश द्वार पर प्रमुख सहयोगी दलों के नेताओं, महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे, नागालैंड के सीएम नेफ्यू रियो, तमिलनाडु के सीएम एडप्पादी पलानीस्वामी और बिहार के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने उनका स्वागत किया। ऐसा प्रतीत होता है कि वैचारिक रूप से भिन्न दलों को समायोजित करने और हिंदुत्व को कम करने का प्रयास किया जा रहा है। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में दावा किया है कि NDA महात्मा गांधी, बाबा साहेब अंबेडकर और राम मनोहर लोहिया द्वारा बताए गए रास्ते पर चल रहा है। दूसरी तरफ बेंगलुरु बैठक में उन दो विपक्षी दलों को काफी प्रमुखता दी गई जिनका कांग्रेस के साथ समीकरण सबसे ज्यादा खराब रहा है, तृणमूल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी। उद्धव ठाकरे के अलावा ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल ही केवल ऐसे दो गैर कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात रखी। यह कांग्रेस की ओर से एक महत्वपूर्ण इशारा है और गठबंधन को सफल बनाने की पार्टी की इच्छा को दर्शाता है। जानकारी के अनुसार कर्नाटक कांग्रेस के प्रमुख डी के शिवकुमार ने यह सुनिश्चित करने के लिए अतिरिक्त प्रयास किए हैं कि सभी दलों के नेता सहज हों और उनके साथ उचित सम्मान के साथ व्यवहार किया जाए। केजरीवाल और बनर्जी दोनों ने कर्नाटक कांग्रेस को उनके अतिथि सत्कार के लिए धन्यवाद दिया। बेशक बीजेपी और कांग्रेस के बीच दूसरी पार्टियों को जगह देने के मोर्चे पर तुलना नहीं की जा सकती। NDA अभी भी INDIA के विपरीत एक दलीय वर्चस्व वाला गठबंधन है, जहाँ गैर कांग्रेसी दलों की अच्छी खासी ताकत है। ये दोनों बैठकों से आई तस्वीरों में भी स्पष्ट था। NDA की बैठक के फ्लेक्स में जहाँ मोदी की तस्वीर बड़ी थी, वहीं विपक्ष की बैठक के फ्लेक्स का फोकस यूनाइटेड वी स्टैंड के नारे पर था।
पांचवां सवाल कि अब आगे क्या है? ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों पक्षों के मन में कोई ना कोई रोडमैप है। बीजेपी पीएम मोदी की व्यक्तिगत लोकप्रियता और उपलब्धियों को जोर शोर से दिखाना जारी रखेगी। साथ ही अगर तेज नहीं भी तो NDA का विस्तार जारी रहने की संभावना है। फोकस इस बात पर होगा कि क्या बीजेपी आंध्र प्रदेश में तेलुगु देशम पार्टी को अपने साथ लाती है या नहीं। ये दोधारी तलवार है। हालाँकि इसमें कोई संदेह नहीं है कि NDA को राज्य में एक प्रमुख खिलाड़ी बना देगा, लेकिन ऐसा करना संभावित रूप से राज्य में सत्तारूढ़ वाईएसआरसीपी को गैर NDA मोर्चे की ओर धकेल सकता है। कुछ ऐसा ही शिरोमणि अकाली दल का भी मामला है। दोनों पार्टियों के बीच कुछ हद तक संबंध अच्छे हैं और गठबंधन से लोकसभा चुनाव में पंजाब की कुछ सीटों पर मुकाबला हो सकता है। हालाँकि दोनों पार्टियों के बीच वोट ट्रांसफर को लेकर बड़ी चिंताएँ हैं। कई प्रमुख समर्थक दूसरी पार्टी को बिल्कुल पसंद नहीं करते। विपक्ष का अगला कदम 11 सदस्यीय समन्वय समिति यानी कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन होगा। इसमें Congress, TMC, Samajwadi party, AAP, JDU, RJD, DMK, NCP, Shiv Sena, UBT और वाम दलों जैसे शीर्ष दलों के वरिष्ठ प्रतिनिधियों के शामिल होने की संभावना है। ये संभव है कि कांग्रेस और सीपीआई-एम के प्रतिनिधि अपने अपने छोटे और पुराने सहयोगियों की ओर से काम कर सकते हैं। मुंबई में होने वाली अगली बैठक के अलावा विपक्षी दलों द्वारा कई विरोध प्रदर्शन या रैलियां होने की संभावना है, जहां न्यूनतम साझा कार्यक्रम, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जैसे मुद्दे उठने की संभावना है।